में जो है मैं क्विक रिव्यू करूंगा। तो दोस्तों इस बार हमने मंगवाया है फ्रेंड्स फॉरएवर ब्रांड का जो है Sun Heater. तो इसका अगर हम मॉडल की बात करें तो दोस्तों ये मॉडल जो है S H dash one two one. तो ये आपको हरियाणा में तो आपको लोकल मार्केट में इसी ब्रांड का जो है Sun Heater मिलेगा। तो ये पावर जो कंज्यूम करता है हीटिंग मोड टू में जो है वन थाउजेंड वाट, और अगर आप हीटिंग मोड वन में करोगे तो ये पाँच सौ वाट बिजली कंज्यूम करेगा। इसका जो डायमीटर है दोस्तों, जो जैसा आप ये देख रहे हैं इस आ, प्लेट्स का जो आप कह सकते हैं वो है सोलह इंच। तो इसके फीचर की बात करूँ तो दोस्तों ये पावर सेवर है, इको फ्रेंडली है। आपको जो है सेलर की तरफ से जो है वन ईयर की वारंटी मिलती है, पूरी तरह से I S I mark है। और इसके थोड़े और साइलेंट फीचर की बात करें तो दोस्तों इसमें जो है जैसे मैंने आपको बताया था टू हीटिंग सेटिंग है, जिसमें वन हीटिंग मोड में जो है 500 वाट बिजली कंज्यूम करेगा, हीटिंग मोड टू में जो है 1000 वाट बिजली कंज्यूम करेगा। इसमें जो है सेफ्टी टिप दिया गया, सेफ्टी टिप बटन बटन दिया गया है। तो इसके नीचे जो है हर प्रकार के हीटर में जो है एक प्रकार का बटन दिया जाता है कि अगर वो टिल्ट हो जाए, गिर जाए तो ये आपका हीटर बंद हो जाए। सेफ्टी ग्रिल दी गई है, जैसे आप ये देख रहे हैं इसके पूरी तरफ जो है एलिमेंट्स के ऊपर जो है एक प्रकार की ग्रिल्स है, जिससे आपका हीटर जो है आप उसको गलती से टच ना कर पाएँ। और दोस्तों इसमें जो है एक घंटे का टाइमर है। और वाट की बात करें, जैसे मैं पहले ही बता चुका हूँ कि इसमें दो सेटिंग है, 500 वाट और 1000 वाट। कंपनी ने जो इसका जो प्राइस जो है वो 2800 रुपीज़ के आसपास रखा है, पर ये आपको लोकल मार्केट में जो है सत्रह सौ से लेकर 2000 या 2100 तक के बीच मिल जाएगा। तो हम जो है अभी लौटते हैं। और दोस्तों आपका स्वागत है फिर से। तो जैसे आपको मैं बता रहा था कि इसमें जो है टू हीटिंग मोड है, तो आप ये देखिए जिसमें सर्कल सा बन रहा है, तो इसका मतलब जो है ये ऑसिलेट करेगा, यानी कि मूव करेगा। तो वन और टू है, तो यानी कि heating mode one with oscillation, heating mode two with oscillation. और आप यहाँ पर देख रहे हैं वन और वन और टू लिखा है, तो इसका मतलब यहाँ पर किसी प्रकार की कोई मूवमेंट नहीं होगी और बीच में जो है ये ऑफ हो जाएगा। इधर जो है कंपनी ने जो है एक प्रकार का टाइमर दिया है, जो कि जैसे आप ये देख रहे हैं ऑफ से तो बंद हो जाएगा, दस बीस तीस चालीस पचास साठ, तो एक घंटे का टाइमर है। अगर आप अनलिमिटेड चलाना चाहते हैं तो इसको पूरा मूव करके ऑन पर भी ले जा सकते हैं। दोस्तों एक बात का ध्यान रखना है कि ये घड़ी वाला टाइमर होता है, जैसे आप खिलौने होते हैं वो वाला टाइमर, अगर आपने इसको एक बार ऑन कर दिया तो इसको आप बैक नहीं कर सकते, तो टाइमर को अपने आप बंद होने देना, नहीं तो ये आपका जो ये टाइमर सिस्टम है ये ख़राब हो जाएगा।
और दोस्तों आप जैसे आप ये देख रहे हैं इसमें जो है दो एलिमेंट्स दिए हैं। मैं आपको अगर पास से दिखाऊं तो वीडियो में तो आपको शायद ना दिखे। ये जैसे आप ये देख रहे हैं ये थोड़ा सा टिल्ट हो रहा है, मुड़ रहा है, इसके अंदर ही है। तो फोकस करके आप अगर देखोगे तो शायद आपको दिख जाएगा, तो शायद कैमरे में तो नहीं दिखा दिखा पाऊंगा। और ये आप देख रहे हैं बहुत ही बड़ी जो है एल्यूमिनियम की प्लेट दी गई है, तो इससे जो है बहुत ज़्यादा बेहतर जो है हीट आपको मिलेगी। और मैं पीछे से आपको दिखाऊं तो आप ये देखिए कंपनी ने जो है बहुत प्रॉपरली वेंटिलेशन दी गई है और ये बॉडी जो है पूरी तरह से हाई क्वालिटी प्लास्टिक की बनी हुई है। इसको आपने मूव नहीं करना है, ये जो है मोटर पावर्ड रोटेशन है। और थोड़ा सा दोस्तों नाजुक सा है, यहाँ पर एक हैंडल दिया गया है, जैसे मैं आपको उठा के दिखाऊं तो बहुत ही हल्का है, 200 या 300 ग्राम का होगा। और इसका जो मेरा मानना है कि थोड़ा सा डेलिकेट चीज़ है, तो आपको थोड़ी सी सावधानी रखनी है। और इसकी जो ब्राइटनेस जो है बहुत ज़्यादा तेज़ लाइट होती है, तो मेरा मानना है कि भैया आप इसको जलाकर सो नहीं पाओगे अंधेरे में, क्योंकि मैंने ऐसी कोशिश की थी। तो चलिए मैं फटाफट जो है इसको पावर दे देता हूँ। मैंने इसको पावर दे दी है। चलाने से पहले जो है मुझे एक टाइमर लगाना पड़ेगा, तो मैं 20 मिनट का टाइमर लगा दिया है, तो ये टाइमर चलता रहेगा। इसमें एक और कमी है कि भैया ये हल्की सी चू चू की आवाज़ आती है, तो ये थोड़ा सा आपको टॉलरेट करना पड़ेगा। अब जो है मैं अगर मैं हीटिंग मोड वन पे करूं तो दोस्तों ये मैंने हीटिंग मोड वन कर दिया है, तो मैं आपको इसकी हीटिंग जो है प्रूव करके दिखाऊंगा कि मैं कहूँगा नहीं कि भैया ये कितना गर्म हो रहा है, कैसा गर्म हो रहा है। मैं आपको प्रूव करके दिखाऊंगा कि ये एक्चुअल में कितना गर्म होता है। तो सराउंडिंग जो है मेरे कमरे का टेम्परेचर जो है इस वक्त सत्रह डिग्री है। तो ये भी हीटिंग मोड वन है। हीटिंग मोड वन में जो है ज़्यादा हीटिंग आपको नहीं मिलेगी, मतलब आप बड़ी आसानी से इसको टॉलरेट कर पाओगे, ठीक ठाक मिलेगी। ये देखिए इस जो पीछे जो चमकने वाला जो प्लेट्स है उसका टेम्परेचर जो है दो सौ पचास सेंटीग्रेड तक गया, तो 158 वगैरह आप आ, कह सकते हैं, 255 वगैरह आप कह सकते हैं। और ये मेरे पास डिजिटल ह्यूमिडिटी मीटर है, तो इससे आपको प्रूफ भी हो जाएगा कि भैया ये आपके कमरे की मॉइस्चर कितनी कम कर रहा है। तो जब भी आप हीटर चलाते हैं, लॉन्ग टाइम चलाते हैं, तो लगातार प्यास लगती है। तो ये चीज़ें जो आपने थोड़ी सी आ, देखनी है और कमरे को पूरी तरह से बंद नहीं करना है, नहीं तो सफोकेशन आपको फील होने लगेगी। तो जैसे आप ये देख रहे हैं ज़्यादा मॉइस्चर नहीं कम हो रही है, धीरे धीरे टेम्परेचर बढ़ रहा है। और अब जो है मैं इसका जो है हीटिंग मोड टू कर देता हूँ। जैसे आप ये देख रहे हैं ये वन पे हो रहा है, मैं टू पे कर दिया। और आप ये देखिए इसकी ब्राइटनेस जो है काफ़ी बढ़ जाती है। तो प्राइस वाइज जो है इतना महंगा नहीं है, पावर कंजम्पशन भी जो है इसका काफ़ी कम है, मतलब वन थाउजेंड वाट है। तो ये दो रोड वाला जो हीटर होता है या थ्री रोड वाला हीटर होता है उसके लगभग बराबर है, पर इसकी जो गर्मी है वो बहुत बेहतर है as compare to the halogen rod type heater या कार्बन रोड टाइप हीटर। आप ये देखिए 19 डिग्री टेम्परेचर है और अब जो है मैं आपको इसका टेम्परेचर दिखाता हूँ। ये देखिए 407 तक जा रहा है। तो ज़रूरत से ज़्यादा आप इसको मतलब टॉलरेट नहीं कर पाओगे, जैसे ये 470 तक जा रहा है। तो जब गर्मी सॉरी जब सर्दी बहुत ज़्यादा है तो आप जो है इसकी हीटिंग मोड टू चला सकते हैं। जब आपको कम हीटिंग चाहिए तो आप हीटिंग मोड वन चला सकते हैं। तो मेरे हिसाब से तो भैया ये काफ़ी पावर सेविंग डिवाइस आप कह सकते हैं, हीटर कह सकते हैं। तो अगर आप इसके बिल्कुल पास बैठोगे, जैसे मैं बैठा हूँ डेढ़ फीट की दूरी दूरी पर, तो आप इसकी हीटिंग जो है नंबर टू सेटिंग में तो टॉलरेट ही नहीं कर पाओगे। तो जैसे ये आपको मैं अगर मॉइस्चर दिखाऊं तो देखिए इससे आपको पता चल जाएगा कि भैया हवा से मॉइस्चर कम कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो मैंने देखा है कि ये जैसे दो दूसरे रोड टाइप हीटर होते हैं तो उसमें जो है हीटिंग आपके ऊपर डायरेक्ट पड़ती है, मतलब रोड से डायरेक्ट हीटिंग आती है। तो वहाँ पर जो है मैंने देखा है कि भैया ये मॉइस्चर जो है फटाफट कम होने लगता है, डाउन होने लगता है। जबकि आप यहाँ पर आप देख रहे हैं धीरे धीरे हवा से मॉइस्चर जा रहा है। तो ये चीज़ आपने नोट करनी है। तो जैसे अब टेम्परेचर इतना बढ़ गया है कि मेरे हाथ जो है मैं टॉलरेट नहीं कर पा रहा हूँ। तो ये चीज़ जो है आपने देखना है कि भैया इसकी जो हीटिंग है वो काफ़ी अच्छी है। जब आपको हीटिंग इसकी नहीं चाहिए तो आप इसकी हीटिंग को मोड वन पे कर दीजिए। जैसे मैंने अब इसको वन पे कर दिया है। और अब जो है मैं आपको इसको ऑसिलेशन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे करूँगा तो यहाँ पर ऑफ हो गया, और यहाँ पे करूँगा तो यहाँ पर heating mode one with oscillation. तो आप जो है इसको मूविंग सेटिंग में करोगे तो फिर आप आसानी से इसकी हीटिंग को टॉलरेट कर पाओगे। तो ये हीटर जो है नो डाउट काफ़ी पावर सेविंग है, मतलब कम पावर में जो है आपको ज़्यादा हीटिंग देता है। एक बात का आपने और ध्यान रखना है दोस्तों, जितना बड़ा जो है इसका डायमीटर होगा तो उतनी ज़्यादा इसकी हीटिंग होगी। तो जैसे मेरे पास ये 16 इंच है, अगर मैं 14 इंच लेता तो इसकी हीटिंग कम होती, 12 इंच में और कम होती, पावर कंजम्पशन जो है लगभग बराबर। अगर मैं इसको नंबर दो पे कर दूं तो जो है अब ये आप ये देखिए इसकी ब्राइटनेस बढ़ गई है। तो मैं आपको हर प्रोडक्ट की जो है पॉजिटिव पॉइंट भी बताता हूँ, नेगेटिव पॉइंट भी बताता हूँ। तो इसका जो नेगेटिव पॉइंट जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि इसकी जो ब्राइटनेस है वो काफ़ी तेज़ है, तो आप जो है शायद इसको जलाकर सो नहीं पाओगे। नंबर दो जो है काफ़ी डेलिकेट है, मतलब इसको जो है आपको थोड़ा सा बचा के रखना है। जैसे फ़ैन होता है उसकी बॉडी तो काफ़ी मजबूत होती है, पर ये जो है काफ़ी नाजुक सा है, इसको आपने सावधानी से रखना है। तो चलिए मैं इसको वन पे कर देता हूँ। दोस्तों मैं वीडियो की डिटेल में जो है सभी प्रकार के Sun Heater का लिंक्स डाल दूंगा, आप चाहो तो नॉर्मल हीटर भी खरीद सकते हैं। तो वीडियो की डिटेल में जो है सभी प्रकार के हीटर का लिंक्स मिल जाएगा और आप हमारी पुरानी वीडियो में जो है हैंडी हीटर या हीट कन्वर्टर का भी रिव्यू देख सकते हैं। तो इस वीडियो को आप ज़रूर लाइक कीजिए। धन्यवाद।